दोस्तों इस वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में बात करेंगे पूरे tractor की, CRDI system क्या होता है, क्लच कैसे काम करता है, गियर कैसे काम करते हैं, इंजन कैसे काम करता है, स्लाइडिंग मैश गियर कैसे काम करता है, कांस्टेंट मैश कैसे काम करता है, सिंक्रो मैश गियर कैसे काम करता है, डिफरेंशियल कौन-कौन से होते हैं, रिडक्शन कौन-कौन से होते हैं, डायरेक्ट एक्सल रिडक्शन कैसे काम करता है, अपना इनबोर्ड रिडक्शन कैसे काम करता है, हब रिडक्शन कैसे काम करता है, और पूरी tractor की जानकारी, ऑयल बाथ एयर क्लीनर कैसे काम करता है, ड्राई एयर क्लीनर कैसे काम करता है, पूरी जानकारी सिर्फ एक वीडियो के अंदर। हमारे किसान क्या पूरी कई बारी बहुत सारी जगह पे होता है, मैंने बहुत सारी जगह मिलता हूँ, उनको पूरी जानकारी नहीं है। कोई बोलता है मुझे CRDI system बताइए सर, ये एक्सेल कैसे काम करता है ये बताइए सर। तो एक ही वीडियो में पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो को अंत तक देखना है। हाँ, और आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे बिना बताए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं उसके लिए thank you so much, thank you. आप हर आदमी मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रहा है। बहुत सारे लोग मेरे को फ़ोन करते हैं, उनको दिक्कत है। तो अभी एक भाई का फ़ोन आया अनुज का एमपी से, डीजी tractor पचपन का, पचपन हॉर्स पावर का बता के पचास का बेचा गया और उससे नौ लाख रुपए ले लेगी पंप। देखो ये इस वजह से कि हमारी गलती है, हम पहले ज्ञान नहीं लेते हैं, इस वजह से प्रॉब्लम है। अगर आप सही ज्ञान ले लोगे ना तो कोई भी आपको धोखा नहीं दे सकता। और आज धोखा दे रहा है तो हमारे किसानों की वजह से हमको धोखा मिल रहा है, इस वजह से नहीं कि वो धोखा, वो, वो धोखा दे रहे हैं, हम धोखा खाते हैं इस वजह से, पूरा ज्ञान नहीं लेते इस वजह से धोखा है। तो मेरा नाम है गुरदीप सिंह। मैंने tractor चलाना तब सीखा था जब मेरे पैर भी नहीं पहुंचते थे। खेती की बाद में मैंने इंजीनियरिंग में, एग्रीकल्चर में की और बीटेक में गोल्ड मेडलिस्ट हूँ। मैंने एक किताब लिखी है, एक ऑथर हूँ। ये किताब है tractor से सफलता तक। अब अगर वास्तव में अगर tractor से आप अमीर बनना चाहते हैं ना, इस किताब को जरूर खरीद के पढ़िएगा। और मैंने तेईस साल लगातार tractor इंडस्ट्री में काम किया है और मैंने पाँच सौ से ज़्यादा नए डीलर बनाए हैं, पाँच लाख से ज़्यादा tractor, एक लाख से ज़्यादा tractor बेचे और पाँच लाख से ज़्यादा किसानों से मिला हूँ मैं सीधा। मुझे पता है गलती कहाँ पे करते हैं हम, बहुत बड़ी गलतियाँ करते हैं। tractor के बारे में सही ज्ञान नहीं है, खरीदना कैसे उसके बारे में सही ज्ञान नहीं है, तो हमारी ज़िंदगी में हम मुसीबतों को बुलाएंगे। कल भी मेरी एक बात हो रही थी, एक भाई के ने एक पुराना tractor खरीदा और उसने तीन चार tractor बना लिया और करोड़पति बना। करोड़पति बनने की जगह पर tractor आपको जरूर पैसे कमा के देता है, काम की कोई कमी नहीं है। हम सिर्फ ये गलती करते हैं कि पूरा ज्ञान नहीं होने की वजह से, है ना। तो चलिए हम वीडियो देखते हैं, वीडियो को अंत तक देखना है, ओके। तो पता करते हैं फोर स्ट्रोक इंजन कैसे काम करता है। पहले इसके समझ लेते हैं। ये सिलेंडर है, ये पिस्टन है, ये इनलेट वाल्व है, ये आउटलेट वाल्व है, यानी यहाँ से हवा अंदर आती है, यहाँ से धुआं बाहर जाता है, और ये नोजल है, है ना। और ये कनेक्टिंग रॉड होती है जो हमारी क्रैंक से जुड़ी होती है। तो पहले स्ट्रोक में क्या होता है, जब हवा अंदर जाती है, देखो हवा का अंदर तीर निशान बना रखा है, तो ये वाल्व खुला होता है, ये वाल्व बंद होता है इस समय। तो ये नीचे की ओर ट्रैवल करता है तो हवा अंदर आ जाती है, तो इसमें हवा भर जाती है यहाँ तक।
अगले स्ट्रोक में क्या होता है, दूसरे स्ट्रोक के अंदर जिसको सक्शन, पिछले वाले स्ट्रोक को सक्शन स्ट्रोक करते बोलते हैं। अब ये पिस्टन ऊपर की ओर ट्रैवल करता है। अब ये देखिए दोनों वाल्व बंद हैं यहाँ पे, तो हवा यहाँ पे ऊपर की ओर दबाई जाती है, सत्रह अनुपात एक में दबा दी जाती है। जब सत्रह अनुपात एक में दबा दी जाती है तो उसका टेम्परेचर 400 डिग्री तक हो जाता है। 400 डिग्री सेंटीग्रेड होने के बाद क्या होता है, ये देखिए अब यहाँ दोनों वाल बंद हैं, जैसे ही पिस्टन टॉप पे पहुँचता है ये डीजल यहाँ से इस नोजल से इसमें स्प्रे किया जाता है और वैसे ही डीजल जल जाता है और पिस्टन नीचे की ओर ट्रैवल करता है। जैसे ही पिस्टन नीचे की ओर ट्रैवल करता है, नीचे तक पहुंचता है, इस क्योंकि एक्सपैंड हुआ ताकत इसी स्ट्रोक में मिलती है। और लास्ट वाले स्ट्रोक में क्या होता है, पिस्टन नीचे जैसे पहुंचता है ये आउटलेट वाल खुल जाता है, ये वाला, तो धुआं बाहर चला जाता है। तो इस तरह से ये पूरा जो ट्रैक्टर है फोर स्ट्रोक ये काम करता है। जैसे ये आप यहाँ पे होल्ड करके नीचे लिखा हुआ पढ़ भी सकते हैं, है ना, होल्ड करके इसको नीचे लिखा हुआ पढ़ भी सकते हैं। इंजन में ताकत कहाँ कहाँ से पैदा होती है? इंजन में ताकत पैदा हुई, फिर क्लच में आती है, क्लच से गियर बॉक्स में आती है। क्लच को भी पूरी तरह समझेंगे इस वीडियो के अंदर। गियर बॉक्स से एक जो ये लाइन है ये पीटीओ को सीधी पावर पीछे चली जाती है, पीटीओ को चली जाती है, और यहाँ से ये डिफरेंशियल यूनिट में आके ये पावर टायरों को चली जाती है। ये सादा, इसको विस्तार से भी समझेंगे आगे कि विस्तार में कैसे कौन सा डिफरेंशियल, कौन सा गियर बॉक्स कैसे काम करता है। अब देखते हैं स्लाइडिंग मैश गियर बॉक्स कैसे काम करता है। स्लाइडिंग बॉक्स में यहाँ क्लच से ताकत यहाँ को आती है, ये वाला छोटी गिरी होती है, ये बड़ा गिरी, यहाँ पहला रिडक्शन यहाँ पे होता है, फिर इसमें ये ताकत चलेगी। अब ताकत चलने के बाद ये जो गियर है ये अलग होते हैं, ये दोनों अलग हैं। इसको सरका के गियर को आगे लगाया जाता है, जैसे इसको आगे करेंगे तो लगा देंगे। जैसे मान लो आपने स्पीड आपको ज़्यादा चाहिए तो ये गियर लगाएंगे, स्पीड कम चाहिए तो ये गियर लगाएंगे, क्योंकि यहाँ छोटा गियर है, ये ज़्यादा घूमेगा तो ये कम घूमेगा। जैसे लाल में ये कम हो रहा है और ग्रीन ये नीले में ये ज़्यादा हो रहा है, तो गियर को सरका के लगाया जाता है। इस गियर की कमी होती है कि आपको जब ट्रैक्टर को गियर बदल रहे हैं तो रोक के बदलना है, चलते में बहुत एक्सपीरियंस वाला ही आदमी गियर बदल सकता है। इसको स्लाइडिंग मैश गियर बॉक्स भी बोलते हैं। और ये वाली एक जो सीधी नीचे वाली सी है से है ना, ये सीधी पीटो को चली जाती है, यानी यहाँ बाईस सौ आर पी एम है अगर आपका, तो ये 540 पे घूमना चाहिए। इसी रेशो के अंदर 540 दिया जाता है। बाईस सौ पे नहीं, मान लो चौदह सौ पे आपको चाहिए तो या चौदह सौ, पंद्रह सौ, अठारह सौ आर पी एम पे आपको 540 मिलता है। तो उसी हिसाब के यहाँ पे डिज़ाइन किया जाता है। किसी किसी ट्रैक्टर में बाईस सौ पे भी मिलता है। अब देखते हैं कांस्टेंट मैश गियर बॉक्स कैसे काम करता है। पहला तो यही, जैसे मान लो इसको पीटीओ जितना चाहिए तो पाँच सौ चालीस, चौदह सौ, अठारह सौ पे पीटीओ चाहिए तो यहाँ चक्कर बाईस सौ होंगे तो ये अठारह सौ के अठारह सौ यहाँ पे होंगे तो यहाँ आपको 540 करने होते हैं। अब ये देखो कांस्टेंट मैश का बॉक्स का मतलब है गियर हमेशा आपस में जुड़े रहते हैं, हमेशा आपस में जुड़े होते हैं, कॉन्स्टेंटली मैश रहते हैं। सिर्फ ये कपलर, ये कपलर इधर करेंगे तो क्या होगा, ये नीचे शाफ्ट के ऊपर ये इसकी यहाँ पे झिर्रियाँ होती हैं, तो झिर्रियों में शाफ्ट रहती है, लेकिन अलग होता है तो कपलर रहता है तो इसमें ताकत नहीं जाती। अब जैसे ये फ्री होता है, अब फ्री शाफ्ट के ऊपर घूम रहा है, अब जैसे ही कपलर को इधर जोड़ेंगे तो ये ताकत इधर से नीचे होके पीछे को चली जाएगी। अब कपलर को इधर खींचेंगे तो ये वाली से इधर को चला जाएगा। यानी जब आपको स्पीड कम ज़्यादा करनी है तो ये गियर लगाएंगे और ज़्यादा करनी है तो ये गियर लगाएंगे, क्योंकि ये ज़्यादा घूमेगा ये कम, इसमें कम हो जाएगी और इसमें ज़्यादा हो जाएगी, तो पीछे की ओर चले जाएगा और यहाँ पे आपको 540 पीछे मिलेगा। सिंक्रो मैश गियर बॉक्स को देखते हैं। सेम ये कांस्टेंट तो मैश रहता ही रहता है, ये कांस्टेंट मैश की तरह होता है, बस एक सिंक्रो मैश रिंग लगी होती है यहाँ पे, जो इसकी स्पीड और इसकी स्पीड दोनों को बराबर कर देती है। बराबर होने की वजह से आसानी से गियर इसके ऊपर चढ़ जाता है। आप किसी भी स्पीड पे कौन सा भी गियर चालू कर सकते हैं ना। जैसे मान लो स्पीड आपको क्या चाहिए, ये ज़्यादा घूम रहा है, ये कम घूम रहा है, तो आपको कम स्पीड चाहिए, गियर इधर को करना है, और ज़्यादा स्पीड चाहिए तो गियर पीछे को लगाना है। सिर्फ दो गियर इसीलिए बताए गए हैं सिर्फ समझाने के लिए, वरना बहुत सारे गियर होते हैं। यहाँ पे आप स्पीड वेरी कर सकते हो, यहाँ आपको 540 ही मिलता है। अब पता करते हैं क्लच कैसे काम करता है। ये फ्लाई व्हील है, फ्लाई व्हील लिखा हुआ है, तो यहाँ इंजन से ताकत फ्लाई व्हील को आती है। आप ये देखो, ये जो पतली सी लाल कलर की है ये है क्लच प्लेट, और ये हरे वाली है प्रेशर प्लेट, और ये स्प्रिंग लोडेड है, और ये कवर है। अब जैसे ही आप मान लो इस क्लच को दबाओगे तो ये देखो यहाँ हिंज है, तो इधर दबाया तो ये पीछे को धकेलेगा इसको, यानी स्प्रिंग के अगेंस्ट में इसके जुड़ा हुआ बेरिंग है, तो पीछे को दबाएगा तो क्लच प्लेट फ्री हो जाएगी, पीछे ताकत नहीं जाएगी। आप जैसे ही क्लच छोड़ेंगे वापस जाएंगे तो ये स्प्रिंग लोड आपको सीधा आगे दबा देंगे, है ना। तो इस तरह से ये काम करता है। इसमें डायाफ्राम क्लच होता है, बहुत सारी अलग अलग तरीके के क्लच होते हैं, डबल क्लच भी होता है। डबल क्लच में क्या होता है, यहाँ दो प्लेटें होती हैं, यहाँ एक दो बीरिंग होते हैं, दो प्लेटें होती हैं। आधा क्लच दबाओगे तो स्पीड रुक जाएगी और पूरा क्लच दबाओगे तो पूरा क्लच दबाओगे तो आपका पीटीओ भी रुक जाएगा। इस तरह से डबल क्लच भी होता है, डबल क्लच भी काम करता है। तो क्लच को इस तरह से काम करता है क्लच। अब देखते हैं कि सिंगल रिडक्शन कैसे काम करता है। जो रियर रिडक्शन होता है सिंगल, वो कैसे काम करता है। गियर के बारे में पता कर लिया हमने, क्लच के बारे में पता कर लिया, अब फाइनल रिडक्शन होता है। आप देखो यहाँ से ताकत आई इंजन, इंजन से क्लच, क्लच से गियर बॉक्स, गियर बॉक्स से पीनियन को पावर आती है, पीनियन इसको पावर देता है क्राउन व्हील को। ये, ये सात से आठ, छः से सात बारी घूमता है तो ये एक बारी घूमता है, इतना रिडक्शन होता है। और सीधा यहाँ से एक्सल जुड़ा होता है टायरों के साथ, तो सीधा ये डायरेक्ट एक्सल है, बहुत अच्छा होता है। ये इसमें हमेशा ये होता है कि जब हम इसको मिट्टी ज़्यादा लोड नहीं आने वाली जगह पे चलाते हैं, नहीं तो जैसे एक झटका आया आपने या झटका दिया तो ये क्राउन व्हील टूट जाता है। तो मैसी फर्गूसन के अंदर, फार्म ट्रैक के कुछ ट्रैक्टरों के अंदर ये आता है। ये ज़्यादा जहाँ पे लोड है, पक्की ज़मीन है, वहाँ पे ये काम का नहीं होता। तो देखते हैं दूसरे कौन कौन से वहाँ पे कौन कौन से काम में आते हैं, आगे वाले में देखते हैं। अब देखते हैं इन बोर्ड रिडक्शन। इंजन से क्लच की ताकत आई, क्लच से गियर बॉक्स को, गियर बॉक्स को यहाँ पे पीनियन को। आपने देखा है कि यहाँ क्राउन बहुत छोटा होता है इन बोर्ड रिडक्शन के अंदर, और ये डिफरेंशियल यूनिट है। यहाँ से सीधा एक और पीनियन को ताकत जाती है और फिर इस बुल गियर को, फिर टायरों को ताकत जाती है। और दोस्तों इसमें नोट करो, यहाँ पे झटका आएगा तो पहले यहाँ बटेगा, तो दो जगह झटका बट जाएगा, तो इसलिए आपको जो लोड में क्राउन व्हील पीनियन टूटने की शिकायत बहुत कम होती है। और जितनी भी गीली ज़मीन है, जहाँ पे गीला है तो वहाँ पे ये tractor बहुत काम होता है। इन बोर्ड रिडक्शन इसलिए बोलते हैं इसको क्योंकि ये डब्बे के अंदर बंद है, ये पूरा एक डब्बा है, यानी पिछला हाउसिंग है, हाउसिंग के अंदर होता है, बाहर नहीं होता, तो इसलिए इसको इन बोर्ड रिडक्शन बोलते हैं। और ये बहुत सारे ट्रैक्टरों में आता है और बहुत अच्छा है, महिंद्रा में आता है, सोनालिका, स्वराज, सब जो लोगों में इन बोर्ड रिडक्शन बहुत सारा आता है, है ना, तो ये बहुत अच्छा होता है। अब बात करते हैं हब रिडक्शन की। वही इंजन, इंजन से क्लच, क्लच को गियर बॉक्स, गियर बॉक्स या पीनियन, पीनियन से क्राउन डिफरेंशियल यूनिट जुड़ा होता है। डिफरेंशियल यूनिट का अलग से वीडियो बना है, शॉर्ट के अंदर आप देख सकते हैं कैसे काम करता है। वो दोनों को अलग करता है। यहाँ पे चार सन एंड स्टार गियर होते हैं, तो उस वजह से सीधा उसमें एक्सल अंदर जुड़ा होता है डिफरेंशियल यूनिट के अंदर। तो ये आया, तो ये सीधा जैसे क्राउन से सीधा इस बुल को जाता है, इस पीनियन को, पीनियन से इस बुल गियर को। ये वाला हिस्सा जो टायर पे लगा होता है, ये वाला टायर के अंदर, टायर के अंदर लगा होता है, टायर का जो अंदर का हिस्सा होता है वहाँ पे लगा होता है, जैसे आइशर आता है, कुछ न्यू हॉलैंड के ट्रैक्टरों में आता है। आपने यहाँ पे नोट किया होगा कि ये ट्रॉली के लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि ये गियर यहाँ पे लगा है, ये ट्रैक्टर का टायर पीछे कर दिया और हुक यहाँ पे आएगा, तो ट्रॉली के अंदर ये ट्रैक्टर कभी भी आगे से उठेगा नहीं और बहुत अच्छा रहता है ट्रॉली के अंदर। लेकिन अगर कीचड़ वाली जगह है तो ये क्योंकि टायर के पास होता है, यहाँ कीचड़ फंस जाता है तो गीली मिट्टी में बिल्कुल काम का नहीं रहता। आपको ये ध्यान रखना है, कभी भी इस ट्रैक्टर को आपको गीली मिट्टी के लिए नहीं लेना है, ट्रॉली के लिए सूखी जगह पे ये वाला रिडक्शन बहुत अच्छा होता है और डीजल की एवरेज भी बहुत अच्छी देता है। अब देखते हैं प्लांटरी रिडक्शन कैसे काम करता है। प्लांटरी रिडक्शन के अंदर आप देखोगे इंजन से ताकत क्लच बॉक्स को आई, क्लच से गियर बॉक्स को, गियर बॉक्स को इस पीनियन को, पीनियन से क्राउन को आई, डिफरेंशियल यूनिट। जैसे डिफरेंशियल यूनिट से ये साथ में sun and star gear arrangement होता है और सीधा टायरों को चला जाता है। सन एंड स्टार गियर कैसे होता है ये देखो, यहाँ से पावर को आई, इस सेंटर को या पूरे इस यूनिट को पावर दी गई, पूरा यूनिट अगर तीन चक्कर घूमता है तो ये एक चक्कर घूमेगा, यानी यहाँ से तीन गुना पावर जाती है, पीछे एक गुना। अब इसके अंदर आप देखो ये गियर आपस में पकड़े हुए रहते हैं एक दूसरे को, तो पकड़े हुए रहते हैं तो इसका मतलब ये रहता है, पकड़े हुए रहते हैं इसका मतलब ये रहता है कि ताकत जब बहुत अच्छी तरह से ट्रांसफ़र होती है। लेकिन अगर छोटे ट्रैक्टरों में लगा दिया जाता है तो वो डीजल एवरेज की बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है, तो इसलिए इसको बड़े ट्रैक्टरों में बहुत अच्छा माना जाता है और बहुत सारे अच्छे ट्रैक्टरों में यही आता है।
अब बात करते हैं ड्राई एयर क्लीनर कैसे काम करता है। ड्राई नहीं, sorry, wet air cleaner, oil bath air cleaner कैसे काम करता है। इसमें पहले प्री क्लीनर होता है। प्री क्लीनर यहाँ से हवा अंदर घुसती है तो ये फिन लगे होते हैं, हवा घूमती हुई घुसती है। देखो हवा घूम रही है तो मोटे मोटे रेत के कण यहीं पर रह जाते हैं। और इस प्री क्लीनर को आपको हर रोज़ साफ़ करना होता है, जब भी आप रेत देखोगे तब साफ़ करना होता है इसको। प्री क्लीनर को साफ़ करने के बाद ये हवा इसके अंदर जाती है, ये हवा यहाँ से ऊपर से होती हुई इसके अंदर जाती है और नीचे आ जाती है। ये ऑयल है, ऑयल के अंदर ऑयल बाथ, ऑयल बाथ का मतलब होता है तेल में नहलाना। इस पूरी हवा को तेल में नहलाया जाता है। जैसे हवा तेल में नहलाती है तो बारीक कण रेत के यहाँ पे रह जाते हैं और अच्छी हवा ट्रांसफ़र होके इंजन को चली जाती है। तो इस तरह से ये काम करता है अपना oil bath air cleaner. Dry type air cleaner कैसे काम करता है इसको समझते हैं। ये प्री क्लीनर लगा होता है और प्री क्लीनर देखो यहाँ से हवा घूमती हुई गई इधर, एकदम से घूमी और जो मोटे रेत के कण है या कचरा यहीं पे बाहर फेंक दिया जाता है। फिर ये प्राइमरी फिल्टर होता है जो बहुत मतलब कागज़ का बना होता है। यहाँ से मोटे मोटे रेत के कण यहाँ पे रोक लिए जाते हैं और ये एक बहुत महीन मतलब पूरी तरह से बाकी बची हुई रेत के कण को यहाँ रोक लिया जाता है और बिल्कुल हवा साफ की जाती है। इसकी ताकत ये है, इसको कभी भी साफ़ किया जा सकता है और इसकी उम्र बहुत लंबी होती है। बहुत बड़े ट्रैक्टरों में, ट्रकों में सिर्फ ड्राई एयर क्लीनर ही लगाया जाता है। इसको आप दोनों फिल्टरों को बाहर निकाल के साफ़ करके वापस इस्तेमाल कर सकते हैं, रोज़ ऑयल नहीं डालना पड़ता, तो ये इसलिए बहुत अच्छा होता है। अब फ्यूल इंजेक्शन के बारे में बात करते हैं। ये डीजल टैंक आता है, इसको डायरेक्ट इसको बोलते हैं। जो इनलाइन पंप होता है वो कैसे काम करता है। ये वाटर सेपरेटर है। वाटर सेपरेटर में क्या होता है, यह पानी डीजल से अलग कर दिया जाता है, क्योंकि पानी भारी होता है, पानी भारी होता है तो यहाँ पे भारी पानी होने की वजह से क्या होता है, पानी नीचे रह जाता है और डीजल ऊपर से निकल जाता है। जब पानी का ये रिंग होता है ऊपर चला जाए तो आपको ये साफ़ करना है, ये हवा नट खोल के पानी निकाल देना है। फिर प्राइमरी डीजल फिल्टर में, सेकेंडरी में, फिर पंप में जाता है। आपने देखा होगा जितने सिलेंडर, जैसे ये चार सिलेंडर इंजन दिखाया गया है यहाँ पे, तो चार सिलेंडर के चार ही लाइन निकलेंगे। तो जिस समय पावर स्ट्रोक में डीजल सप्लाई होती है, यानी जब आपकी क्रैंक दो बारी घूमती है तो इसका एक बारी घूमता है, जिसको कैम शाफ्ट बोलते हैं। तो कैम शाफ्ट से ही इसको डिज़ाइन किया जाता है। आप देखिए यहाँ पे यहाँ पे सारी की सारी लाइनें, यहाँ पे फ्यूल जब जब सप्लाई देना होता है देते हैं, और जो बचा हुआ डीजल है वो यहाँ से बाहर होके वापस डीजल टैंक में चला जाता है। आगे CRDI के बारे में बात करते हैं। अब देखते हैं CRDI जो हमारी तकनीक है वो कैसे काम करती है। DI का मतलब होता है डायरेक्ट इंजेक्शन। अब ये देखो आप, डीजल टैंक से वाटर सेपरेटर को आया, वाटर सेपरेटर से दो फिल्टर होते हैं यहाँ पे, उसको आता है, और प्राइमरी, सेकेंडरी और ये डीजल पंप को दिया। यहाँ पंप इस तरह का होता है, उसमें से एक ही लाइन निकलती है, एक ही लाइन सबको पावर दे रही होती है। और ये वाली जो लाइन है वो एक्स्ट्रा, ये वाली जो लाइन है आप देखोगे ऊपर तो ये जुड़ी हुई है एक CPU से, जो कंप्यूटर यूनिट जुड़ी हुई है। ये देखिए आप यहाँ पे डीजल स्प्रे हो रहा है, मान लो किस तरह स्प्रे करता है। फिर जैसे ही और ये वाली जो पंप आइस जुड़ा हुआ है, जो एक्स्ट्रा फ्यूल होता है, इसमें अरेंजमेंट होता है, ये वापस डीजल डीजल टैंक को चला जाता है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये वाला हिस्सा होता है, यहाँ चार तारें जुड़ी हुई हैं या तार इंफॉर्मेशन जुड़ी हुई हैं जो कंप्यूटर की तरह आपको जब जिस सिलेंडर में जितना डीजल डालना है उतना ही डीजल डालेगा ये। और ये देखिए, ये बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इसको बा, बाकी जगह से मिलती है, कौन से में कितना डालना है, पूरा कंप्यूटर द्वारा ये निर्धारित होता है कि कब कौन से सिलेंडर में कितना डीजल डालना है। ये बहुत डीजल फ्यूल एफिशिएंट होता है, लेकिन हमारे इंडिया के अंदर ये टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा विकसित नहीं होने की वजह से बहुत सारे ट्रैक्टरों में प्रॉब्लम भी आती है, इसलिए लोग इससे डरते हैं कि इसको ठीक कैसे किया जाएगा, क्योंकि ये कंप्यूटर पर आधारित होता है, चिप पे आधारित होता है, तो इसको उसी तरह से ठीक किया जाता है। तो इस तरह से CRDI काम करता है। अब बात करते हैं पिस्टन की बनावट की। पिस्टन की बनावट इस तरह से होती है, ये देखिए इस तरह से एक खड्डा होता है और एक मंदिर नुमा चीज़ होती है और इसको टॉप बोलते हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले कंप्रेशन रिंग होती है और ये जो ग्रूव है, एल्फिन पिस्टन होते हैं कि एल्फिन का मतलब होता है यहाँ पे एक हार्ड स्टील की ग्रूव डाली जाती है, क्योंकि पिस्टन एल्यूमिनियम का बना होता है, जिस कारण वो ये रिंग ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होती होती आपको क्या करेगी, धीरे धीरे ये घिस जाएगी। इसमें जगह ख़त्म हो जाने की वजह से क्या होगा, ऊपर नीचे ऊपर नीचे जगह बनने की वजह से कंप्रेशर लीक होना चाहे चालू हो जाएगा, जिससे ट्रैक्टर की ताकत कम हो जाएगी। फिर ऐसा ऑयल रिंग होती है, ये फाइनल स्क्रैप, इसमें एक स्प्रिंग भी डला होता है। तो ये जैसे ऊपर से देखो हवा इस तरह से घूम रही होती है और जैसे ही ऊपर से फ्यूल होता है, फ्यूल इसके टिप पे स्प्रे करता है, वो एकदम से इस तरह से घूमता है, एकदम से इस तरह, तो पूरी तरह से फ्यूल जल के इसमें मिक्स हो जाता है। तो इस तरीके से डायरेक्ट इंजेक्शन का ये खड्डा डिज़ाइन किया जाता है। पहले क्या होता था, जो सादे इंजन होते थे तो ये वाला हिस्सा कहीं और होता था, साइड में होता था यहाँ पे, तो उस वजह से वो साइड में आके यहाँ कंप्रेशन क्रिएट करता था। उनकी आवाज़ बहुत अच्छी होती थी, लेकिन वो फ्यूल एफिशिएंट नहीं होते थे, ज़्यादा डीजल खा जाते थे, अगर गलती से ज़्यादा चलाया तो ज़्यादा डीजल खा जाते थे। इस तरह से काम करता है। तो कैसा लगा वीडियो दोस्तों, है ना? हर जानकारी को आपको सीखना है, पहले ट्रैक्टर के बारे में पता करना है, इस वजह से आप, और हाँ इस वीडियो को पहली बारी बोल रहा हूँ, शेयर जरूर कीजिएगा दूसरों के साथ, ताकि लोग सीख पाएं, ये गलती नहीं करें कि ट्रैक्टर की जानकारी नहीं लें और धोखा नहीं खाएं, है ना। ओके दोस्तों, थैंक यू सो मच. भगवान आपको कोमल हाथों में सुरक्षित रखे, आपके पास धन बहुत सारा है, रिश्ते आपके अच्छे हों और जिनसे भी मिलो आप खुशियां बांटो और आपको भी लोग खुशियां दें। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच.